Hello everyone, this is Mayank and आपका फिर से मेरे वीडियो लेक्चर में स्वागत है। आज हम देखो Number system की ना थर्ड लेक्चर ले आए। इससे पहले हम लोगों ने वेरियस वेरियस कंसेप्ट के बारे में स्टडी कर लिया है ऑलरेडी Number system के बारे में कि number system non terminating non repeating decimal को कैसे हम पी अपॉन क्यू फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, वेरियस नंबर क्या क्या होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं। देखो अभी क्या है ना, आज का पूरा जो है ना लेक्चर है ये Number line के ऊपर रिवॉल्व करेगा। Number line मतलब कि आप रेशनल नंबर को देखो, पहली बात तो रियल नंबर जो होती है ना, रियल नंबर को आप Number line में क्या कर सकते हो, उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो, उसको दिखा सकते हो कि वो कहाँ पे आएगी, ठीक है। रियल नंबर में जैसे rational number and irrational number को भी आप दिखा सकते हो कि वो कहाँ पे आएगी एग्जैक्ट, किस पे, Number line पे, ठीक है। तो ये Number line के बारे में पूरा स्टडी करेंगे कि rational number and irrational number को कैसे हम किसी भी Number line पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखो इसमें ना जैसे कि अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव को भी हम देखेंगे कि कैसे बोलते हैं, Number line में रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, ठीक है। Number line में इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बता दिया अंडर रूट टू को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन इस बार क्योंकि ये एक मतलब Number line के ऊपर ही रिलेटेड वीडियो हो तो मैं उसको रिपीट भी कर दूंगा, ठीक है। अंडर रूट टू कोई ज़्यादा हाईफाई कंसेप्ट नहीं है, दैट्स वाई मैं इसको रिपीट कर दूंगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहली बात है ना, क्या है representation of rational number on number line. आप जान रहे हो ना, आप रेशनल नंबर को तो रिप्रेजेंट करना जानते हो, जैसे कि आपको Number line है, Number line में आपको बताया है कि जीरो वन टू ऐसे है। तो सपोज दैट आपको टू को रिप्रेजेंट करना है, टू को रिप्रेजेंट करना है तो आप यहाँ पे एक क्या लगा दोगे, आप यहाँ पे एक डॉट सर्कल लगा दोगे या फिर यहाँ पे कोई फ्लैग बना दोगे, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि यहाँ पे टू है, ठीक है। वैसे माइनस वन कहीं भी कुछ भी आप रिप्रेजेंट कर सकते हो रेशनल नंबर को। लेकिन बच्चे जैसे कि फाइव पॉइंट क्या है आपका थ्री सेवन रिपीटिंग है ना, अब आप इसको कैसे रिप्रेजेंट करोगे, five three sorry five point three seven repeating. मैं आपको एक बात बता दूं, जब भी आपको ऐसा रिप्रेजेंट करने के लिए आपको क्वेश्चन देता है अगर एग्जाम में, तो ये क्या बोलेगा, वो आपको प्रिस्क्राइब कर देगा, आपको बता देगा कि कितने डेसिमल तक आपको रिप्रेजेंट करना है। जैसे फाइव पॉइंट थ्री सेवन रिपीटिंग दे दिया है तो ये बोलेगा कि after three decimal places, after four decimal places, मतलब डेसिमल के बाद जो है ना थ्री डिजिट आने चाहिए, ऐसे करके आपको बता देगा। तो सिंपल सी बात देखो, आपको क्या रिप्रेजेंट करना है, आपको रिप्रेजेंट करना है फाइव पॉइंट थ्री सेवन रिपीटिंग को, आपको सपोज दैट आपको रिप्रेजेंट करना है थ्री डिजिट तक, तो आप तो क्या करोगे five point three seven seven लिख लो, ठीक है। इसके बाद आपको रिप्रेजेंट नहीं करना है। तो सिंपल सी बात देखो फाइव पॉइंट थ्री है ना, तो फाइव पॉइंट थ्री सेवन है तो बच्चे किसके ऊपर आएगा, किसके या मतलब बीच में आएगा, सिंपल सी बात फाइव और सिक्स के बीच में आएगा। फाइव और सिक्स के बीच में जैसे दस टेन तो ये बना दो आप, जैसे ये है ना फाइव है एंड ये सिक्स है, तो इसके बाद five point one, five point two, five point three, five point four, five point five, five six seven eight and ये सिक्स, समझ गया ना, नाइन और ये सिक्स आ गया, मतलब फाइव पॉइंट नाइन के बाद सिक्स जीरो। एंड अब देख लो तो ये तो फाइव पॉइंट वन था ना, वन समझ जाना ना, फाइव पॉइंट वन लिखना चाह रहा हूँ, फाइव पॉइंट टू, फाइव पॉइंट थ्री, और देखो फाइव पॉइंट सेवन अब किसके बीच में आएगा, यही है बच्चे, देखिए सिंपल सा ये है ना कि फाइव और सिक्स के बीच में पहले तो डिवाइड किया, एंड देखो ये फाइव पॉइंट थ्री एंड जैसे ये है ना, ये है आपका फाइव पॉइंट थ्री एंड ये है आपका फाइव पॉइंट फोर, तो अब जो है ना फाइव पॉइंट थ्री सेवन है, थ्री के बाद तो यही इसके बीच में आएगा कहीं पे, तो सिंपल सी बात इसी को क्या कर दिया, जूम कर दिया, मैग्नीफाई कर दिया यहाँ पे, सिंपल सी बात ये है ना, फिर इसको मैग्नीफाई कर दिया तो देखो अब सिंपल सी बात जैसे कि है ना, अब है आप आपको आपको अब आपको मेन में देखना है आपको फाइव पॉइंट जैसे है ना फाइव पॉइंट थ्री देखना है एंड ये इधर हो जाएगा फाइव पॉइंट फोर। अब इसके बाद जैसे बीच में लिखना है ना ऐसे, तो ये नंबर क्या हो जाएगा, जैसे five point three one, five point three two, ऐसे चलते चलते जाएंगे, ठीक है, फाइव पॉइंट थ्री नाइन तक एंड उसके बाद जाके फोर हो जाएगा। सिंपल सी बात है ना। अब आपको क्या रिप्रेजेंट करना है, फाइव पॉइंट थ्री सेवन आपको रिप्रेजेंट करना है, सिंपल सी बात। तो ये थ्री सेवन कहाँ पे आएगा, देखो यहाँ पे सिंपल सी बात जैसे five point three seven and five point three eight है। अब आप इसको जूम करना है, इस प्लेस पे जाके इसको जूम करनी है, तो ये क्या होगा, ऐसे अगर आप इसको बड़ा कर दोगे तो ये हो जाएगा आपका फाइव पॉइंट थ्री सेवन एंड यहाँ पे हो जाएगा five point three eight and फिर वैसे ही चलेगा यार five point three seven one, five point three seven two, five point three seven three, तो उसी तरह से फिर आपको क्या करना है फाइव पॉइंट थ्री सेवन सेवन तक जाना है एंड डेफिनेटली ये जो है ना ये वैल्यू आते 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 आपको मिल जाएगी। मैग्नीफाई करना समझ गया ना, आपको five point three seven seven तक रिप्रेजेंट करना था तो आप तो उस तक वैल्यू तक पहुंच ही गया ना बच्चे। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट था, देख लेते हैं इसके ऊपर कुछ क्वेश्चन। ये आपके Ncert के क्वेश्चन है, जैसे कि आपको क्या बोला है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव को रिप्रेजेंट करना है। अब पहली बात थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव है तो पहली बात तो ये कहाँ पे होगा, थ्री एंड फोर के बीच में होगा, थ्री एंड फोर के बीच में होगा एंड थ्री उसके बाद क्या है थ्री पॉइंट सेवन है, तो ये three point one, three point two, three point suppose that यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन आ गया, ठीक है, और यहाँ पे थ्री पॉइंट एट आ गया। एंड ये जो नंबर है ना अब ये किसके बीच में होगा, three point seven and three point eight के बीच में आएगा, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ये हो गया थ्री पॉइंट सेवन एंड ये हो गया आपका three point eight and three point seven है ना तो three point seven one, three point seven two, three point seven one, three point seven two and उसके बाद सिक्स है तो ये हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स सेवन सिक्स हो जाएगा यहाँ पे कहीं पे होगा एंड इसके बाद थ्री पॉइंट सेवन सेवन होगा। तो अब जो है ना थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव है वो इसके बीच में आएगा। अरे बच्चे समझ में आ रहा है कि नहीं आपको, ये कोई ज़्यादा बड़ा कंसेप्ट नहीं है। आपको क्या है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स था एंड ये हो जाएगा three point seven sorry three point seven seven and आपको अब क्या रिप्रेजेंट करना है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव है ना, तो इसको क्या करना है आपको थ्री पॉइंट सेवन सिक्स वन होगा, थ्री पॉइंट सेवन सिक्स टू होगा, उसी तरह से कहीं पे आएगा ना थ्री पॉइंट सेवन सिक्स फाइव, तो यहाँ पे फ्लैग लगा देना है, ये हो गया रिप्रेजेंटेशन। एंड देखो मैंने बोला था ना जैसे विजुअलाइज करना है इसको बोला है तो फोर पॉइंट टू सिक्स ऊपर में रिपीटिंग है, तो आपको जरूर देगा कि कहाँ तक आपको करना है, कहाँ तक ना, तो यहाँ पे बोला है up to four decimal places, मतलब कि फोर डेसिमल प्लेसेस मतलब कि four point two six two six तक करना है। अब इसमें कुछ रखा है क्या, इसको कर लोगे ना, ये फोर है तो ये फोर और फाइव के बीच में आएगा, पहली बात तो फोर और फाइव के बीच में आएगा, फिर फोर पॉइंट टू एंड फिर इसके बाद किस में आएगा four point two and four point three के बीच में आएगा, फिर उसके बाद ऐसे ही करते करते आपको जाना है, ये आप डेफिनेटली कर लोगे, आप एक बार करके देखो, ठीक है। अब देखो वो सिंपल सी बात है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ इरेशनल नंबर और Number line. अगर आपको इरेशनल नंबर को Number line पे प्लॉट करना है तो आप कैसे करोगे, मैंने प्रीवियस वीडियो में भी अपने लेक्चर में डिस्कस कर चुका हूँ, लेकिन एक बार और कर देता हूँ। जैसे ये है ना कोई Number line है, ठीक है, आपको अंडर रूट टू को रिप्रेजेंट करना है, तो सिंपल सी बात, पहले तो यहाँ वन यूनिट हो जाएगी एंड ये हो जाएगी आपकी और एक यूनिट, ठीक है, एक यूनिट आपको यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देनी है। एंड इससे ना इस पॉइंट से इस पॉइंट को अगर आप ज्वाइन करोगे तो पाइथागोरस थ्योरम लगाओगे तो अंडर रूट टू, मैंने इस बार एक्सप्लेन कर चुका हूँ इसलिए इसको मैं जल्दी जल्दी एक्सप्लेन कर रहा हूँ। फिर यहाँ से राउंडर की नीब को यहाँ रखोगे एंड पेंसिल जो है रहती है ना उसको यहाँ रखोगे, यहाँ पे इस पॉइंट पे। फिर इससे ना ऐसे अगर आप एक आर्क ड्रॉ करोगे, सिंपल सी बात, अगर ये पेंसिल रख के बना हो तो ये तो एक सर्कल को ही जनरेट करेगा ना। तो अगर ये सर्कल को जनरेट करेगा तो अगर ये अंडर रूट टू है तो ये भी अंडर रूट टू हो गया, एंड अंडर रूट टू की प्लेस यहाँ पे आ जाएगी। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इसीलिए इसको मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, दैट्स वाई मैं इसको जल्दी जल्दी क्या कर रहा हूँ, स्किप कर रहा हूँ। उसी तरह से जैसे आप लोगों ने क्या किया, ये आपका जीरो था, ये आपका वन है, तो इसको और एक यूनिट ऊपर चले गए तो ये वन यूनिट हो गई ना, ठीक है। तो ये तो यहाँ से यहाँ तक की वैल्यू तो अंडर रूट टू आई थी। फिर आपको इसको बेस मान के ना, इसको बेस मान के आपको एक और वन यूनिट की क्या लेंथ ड्रॉ करनी है। एंड इसको जब वन यूनिट मान लोगे एंड इसको अगर आप जो ज्वाइन करोगे ना, तो ये तो पाइथागोरस थ्योरम से, जैसे कि ये है under root, wait a second, under root ऐसा था जीरो, ये है आपका वन, एंड इधर गया ये वन यूनिट ऊपर, थोड़ा सिमेट्रिक बना देता हूँ यार, बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। ये जीरो, सपोज दैट ये वन, एंड इसमें एक परपेंडिकुलर आपने ड्रॉ किया वन यूनिट की, ठीक है। इसको अगर आप ज्वाइन करोगे तो ये वन है, ये वन है, तो पाइथागोरस थ्योरम तो आपको आता है ना, तो ये अंडर रूट टू हो जाएगी। एंड देखो अगर आपको अंडर रूट थ्री ड्रॉ करनी है तो इसका ये करना है, आपको इसको बेस मानना है, अब इसको बेस मानो आप, एंड यहाँ पे लो एक नाइन्टी डिग्री ऐसे, यहाँ पे अगर आप नाइन्टी डिग्री लोगे ना, एंड इसको जब इसको वन यूनिट की लेनी है फिर से, ठीक है, तो ये इसको अगर जब ज्वाइन करोगे तो आपका अंडर रूट थ्री हो जाएगा, एंड अंडर रूट थ्री हो जाएगा तो फिर से राउंडर की नीब को यहाँ रखो, देखो ये जैसे है, ये राउंडर की नीब को यहाँ रखे जो उसकी नुकीली नीब होती है, एंड यहाँ पे पेंसिल को रखे एंड यहाँ से एक जनरेट कर दिया, तो ये जो पॉइंट जहाँ पे कट करेगी ना Number line को, ये हो जाएगी आपकी अंडर रूट थ्री। कोई रॉकेट साइंस नहीं। उसी तरह से अगर आपको अंडर रूट सेवनटीन रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे कर दो आप, तो आप तो जान गए ना, ये जीरो हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, तो ये फोर यूनिट की लेंथ तो यहाँ से यहाँ तक हो गई, एंड ये फिर से यहाँ पे नाइन्टी डिग्री बना के वन यूनिट जानी है, एंड इस पॉइंट, इस पॉइंट को ज्वाइन कर देनी है। तो सिंपल सी बात, अगर पाइथागोरस थ्योरम लगाऊंगा तो ये हो जाएगा सिक्सटीन फोर का स्क्वायर प्लस वन, तो ये लेंथ हो जाएगी आपकी अंडर रूट सेवनटीन। तो अंडर रूट सेवनटीन तो जाहिर सी बात है, यहाँ राउंडर की नीप को यहाँ रखोगे, पेंसिल को यहाँ रखोगे, देन यहाँ पे एक आर्क ड्रॉ करोगे। जनरली अगर आप इसको पूरा एक्सटेंड करोगे तो एक सर्कल को जनरेट करेगा, दैट्स वाई ये लेंथ भी अंडर रूट सेवनटीन होगी। कोई रॉकेट साइंस नहीं, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी एक बार और एक्सप्लेन कर चुका हूँ, दैट्स वाई मैं इसको जल्दी जल्दी क्या कर रहा हूँ, स्किप कर रहा हूँ, जल्दी जल्दी भगा रहा हूँ मतलब। अब देखो आज का जो मेन कंसेप्ट है ना, मेन कंसेप्ट है वो ये है। आप चलो भाई, आप अंडर रूट टू तो रिप्रेजेंट करना सीख गए, आप अंडर रूट सेवनटीन तो रिप्रेजेंट करना सीख गए, लेकिन अगर एजुकेटर मतलब किसी ने आपको क्वेश्चन ऐसा दे दिया कि अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव को आप Number line पे प्लॉट करो, आप तो माथा पकड़ के बैठ जाओगे। <laughs> तो चलो देख लेते हैं, इसका भी है ना नाइन्थ में आपका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। सपोज दैट देखो आपको ना कोई भी लेंथ है, सपोज दैट आपको ऐसे अंडर रूट एक्स दी हुई है, एंड एक्स जो होगी ना, एक्स आपकी जैसे डेसिमल में दी हुई है थ्री पॉइंट फाइव वगैरह दी है, तो सिंपल सी बात, तो पहले तो आपको Number line में जानी है, ऐसे पहले Number line ऐसे ड्रॉ करनी है, यहाँ से यहाँ तक की ये जो लेंथ होनी है ना, ये आपकी एक्स यूनिट की लेंथ होनी चाहिए, ठीक है। फिर इसको और एक और वन यूनिट आपको एक्सटेंड करनी है, ठीक है, और वन यूनिट एक्सटेंड करनी है, तो ये क्या हो जाएगा, ये दोनों क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सी बात, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, रुको मैं बताता हूँ आपको, पेशेंस रखना, ठीक है। ए, ए है, ये बी है, ठीक है, सॉरी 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 ये ए है, ए से बी तक की लेंथ सपोज दैट एक्स है, सपोज दैट कुछ भी है इसकी लेंथ एक्स है यहाँ से यहाँ तक, एंड इसके बाद इसको और एक यूनिट एक्सटेंड करना है, केवल एक यूनिट एक्सटेंड करना है। एंड इसके बाद क्या करना है आपको ना, ये जैसे ये पूरी लेंथ तो आप एक्स प्लस वन हो जाएगी ना, देखो अच्छे से देखो, ये पूरी लेंथ तो एक्स प्लस वन हो जाएगी ना, एंड इसका क्या लेना है, पूरी लेंथ का अब आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर किसी लेंथ का, किसी लाइन का कैसे कट करते हैं, ये है जैसे ना, तो यहाँ पे राउंडर की नीब रखे, यहाँ एक आर कट किए, यहाँ आर कट कट किए, फिर यहाँ राउंडर की नीब नुकीली नीब को रखे, फिर यहाँ पेंसिल से ऐसे कट किए, यहाँ कट किए, फिर इसको क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। तो ये मिड पॉइंट मतलब मिडिल में क्या करेगा आपको डिवाइड करेगा, मतलब सीधी सी बात आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है तो ये एकदम बीच में आएगा। तो आप ये बताओ कि ये, ये पूरी लेंथ जब एक्स प्लस वन थी ना, पूरी लेंथ एक्स प्लस वन थी, तो ये यहाँ से यहाँ तक की लेंथ, इतनी लेंथ बस x plus one by two आएगी, आएगी कि नहीं आएगी बच्चे? तो ये length x plus one by two आएगी, एंड ये लेंथ भी आपकी कितने आ जाएगी, x plus one by two आ जाएगी लेंथ, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है ना, अब आपको यहाँ पे फिर से बीच में ये जो ओ पॉइंट है यहाँ पे राउंडर की निप को रखनी है, ठीक है, जो नुकीली निप होती है उसको यहाँ रखनी है, एंड पेंसिल को यहाँ रखना है, एंड एक सेमी सर्कल जनरेट कर देना है, ठीक है, सेमी सर्कल जनरेट कर देना है, ठीक है। एंड इसके बाद जो पॉइंट थी ना, जो मेन पॉइंट थी यहाँ पे, जो लेंथ खींचे थे आप, ठीक है, एक एग्जांपल कराऊंगा आपको मैं इससे डेफिनेटली ताकि आपको समझ पड़े। तो ये जो लेंथ है ना, यहाँ पे आपको एक फिर से परपेंडिकुलर ड्रॉ करनी है, ठीक है। एंड ये जो लेंथ होगी ना, ये जो लेंथ होगी यही आपकी जो है ना अंडर रूट एक्स की वैल्यू होगी। एंड आप पूछोगे भैया ये कैसे हो गया, ठीक है, एंड जाहिर सी बात है ये होगी, ये बता रहा हूँ मैं आपको, फिर अभी एक्सप्लेन करूँगा कैसे हुई। तो अगर आप यहाँ से यहाँ तक की जो है ना, सॉरी सॉरी सॉरी, तो यहाँ पे अब आपको राउंडर की नींव रखनी है, ठीक है, प्रोसीजर है भाई, यहाँ पे आप राउंडर की नींव रखनी है, यहाँ से एक सर्कल जनरेट करते हुए ऐसे आपको कट करनी है। तो ये जो वैल्यू आ जाएगी ना यहाँ पे, ये आपकी जो भी पॉइंट है उसकी वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। अब देखो मैं इसको एक्सप्लेन करता हूँ, सिंपल सी बात देखो, O C, O D and O A, ये एक आपका x plus one by two होगा। ओ सी कहाँ है खोजो पहले, ओ और सी यहाँ तक है, ठीक है। ये जब पूरी लेंथ एक्स प्लस वन थी तो ये जाहिर सी बात है ना, ये तो रेडियस ही हो गया, समझ जाओ, तो x plus one by two हो जाएगा ये लेंथ, एंड ओ ए भी उतना ही होगा x plus one by two. And जाहिर सी बात है अगर आप सेमी सर्कल ड्रॉ किए हो तो ये वैल्यू भी तो x plus one by two होगी ना, ये भी तो x plus one by two होगी, रेडियस है ना ये भी, तो ये भी होगी आपकी value x plus one by two. अब आपको क्या करना है, अब आपको ये ट्रायंगल ऑब्जर्व करनी है। अब इधर उधर दुनियादारी छोड़ो, आपको ये ट्रायंगल को देखो, आप कौन से ट्रायंगल देखोगे, ओ बी और डी को देखो, यहाँ पे 90 डिग्री बन रही है ना, ठीक है। तो अगर आपको देखो, आपको अगर ये लेंथ है ना, ये लेंथ, ये लेंथ तो दी हुई है, ये लेंथ कितनी दी हुई है, x plus one by two आपको दी हुई है ये लेंथ, ठीक है। एंड ये लेंथ आपको पता नहीं, एंड ये लेंथ आपको पता नहीं, लेकिन ये लेंथ निकालना कोई बड़ा काम थोड़ी ना है। ये लेंथ निकालने के लिए आप क्या करोगे, जब यहाँ से यहाँ तक पूरी एक्स है, समझो यहाँ से यहाँ तक पूरी एक्स है, एंड ये लेंथ तो कितनी है, x plus one by two है ना बच्चे, ये length x plus one by two है। देखो लाइन से आपको समझना पड़ेगा, ये लेंथ पूरी वेट अ सेकेंड, ये पूरी लेंथ एक्स थी, हम लोगों ने उसको वन यूनिट एक्सटेंड किया था, ठीक है। तो इसको फिर हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर किया था, ये कितनी आई थी, ये एक्स प्लस वन आई थी, ठीक है। तो आपको ये लेंथ चाहिए अभी, ये लेंथ, तो ये पूरे में से x minus x plus one by two आपको सब्ट्रैक्ट करना है और कोई थोड़ी ना करना है, तो वही किया है आपको। ओ बी की अगर आपको लेंथ चाहिए ना, ये ओ बी की लेंथ, तो ओ बी की लेंथ करोगे तो ये पूरी तो एक्स थी, तो x minus x plus one by two, मतलब कि ये पूरी एक्स उसमें से इसको माइनस कर दिया तो ये लेंथ मिल गया आपको, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको ये मिल गया, ये लेंथ मिल गई, ये लेंथ आपको पता है कितनी है, x plus one by two है ये लेंथ, क्योंकि रेडियस है, यहाँ भी सेम होगी, ये भी रेडियस सेम होगी। एंड ये लेंथ आपको मिल गई आफ्टर कैलकुलेशन, इसको आप सॉल्व करेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स हो जाएगा एंड माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। उसी को सॉल्व किया मैंने, अपॉन टू हो जाएगा, तो ये हो गया आपका x minus one by two. खुद से करके देखो पेन से, ठीक है, खुद से पेन कॉपी पे करके देखो तब समझ पड़ेगा, ऐसे ही देखते रहोगे तो नहीं होने वाला, ठीक है, मैथ सही है। तो ये x minus one by two हो जाएगा, ये लेंथ आपकी आ गई x minus one by two, and ये लेंथ आपको पता है तो ये लेंथ निकाल सकते हो, ठीक है। अब ये लेंथ निकालने के लिए आपको क्या करना है, ये लेंथ अगर आपको निकालना है तो सिंपल सा पाइथागोरस थ्योरम लगाना है। तो आप पाइथागोरस थ्योरम से क्या जान रहे हो, O D square, sorry B D square, B D square की वैल्यू क्या हो जाएगा, आप तो जान रहे हो ना, मतलब हाइपोटेनस का स्क्वायर इज इक्वल्स टू आपका बेस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर होता है, ठीक है, ये होता है। तो आपको हाइट निकालनी है ना, ये हाइट, तो हाइट की स्क्वायर क्या हो जाएगी, H square is equals to, okay okay height लिख देना, एच एच हो जा रहा है, कंफ्यूजन हो जाएगा, रुको। हाइपोटेनस का square is equals to base का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर ले लो, परपेंडिकुलर स्क्वायर, तो आपको परपेंडिकुलर फाइंड करनी है ये, तो परपेंडिकुलर का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका, हाइट का स्क्वायर मतलब हाइपोटेनस, सॉरी हाइपोटेनस का स्क्वायर माइनस बेस का स्क्वायर, ठीक है, यही होगा। तो वही तो किया है यहाँ पे, देखो यहाँ पे क्या है, हाइपोटेनस क्या है, ओडी है, सिंपल सी बात ओडी ही है ना हाइपोटेनस, तो ओडी की square minus OB, OB base है आपकी, ओबी की स्क्वायर, तो आपको तो इसकी वैल्यू पता है ना, ओडी की वैल्यू पता है, ओडी की वैल्यू क्या हो जाएगी, x plus one by two थी ओडी की लेंथ, एंड उसका स्क्वायर करना है तो इतना हो जाएगा, एंड माइनस इसकी, इसकी लेंथ तो अभी अभी निकाले ना हम लोग, x minus one by two का होल स्क्वायर, एंड जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये आपका कुछ देख लेते हैं, इसको सॉल्व करके देखो, सपोज दैट इसको स्क्वायर किया तो x square plus one plus two x upon हो जाएगा आपका फोर, माइनस उसी तरह से उधर जाएगा, तो ये सारी वैल्यू तो इधर इधर कैंसिल होंगी, ये two x two x add हो जाएगा बच्चे, करके देखना यार, बहुत सिंपल सा है। तो two x two x add हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपका four x divided by four, and four four को कैंसिल करोगे तो ये एक्स, मतलब कि आपको क्या पता चला, आपको बी डी स्क्वायर की वैल्यू क्या मिल गई, ये बी डी स्क्वायर की वैल्यू एक्स मिल गई, ठीक है, एक्स मिल गई, तो बी डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, B D is equal to under root x हो जाएगी। ये हम लोगों ने इन जनरल डिराइव किया, समझे, मतलब कि अगर आप ये लेंथ एक्स लेते हो, अगर ये जैसे ये लेंथ आपका थ्री पॉइंट फाइव है ना, ठीक है, ये लेंथ, सॉरी ये लेंथ अगर आप थ्री पॉइंट फाइव लेते हो, तो अगर इसी पॉइंट से इसके एंडिंग पॉइंट पे अगर आप ऐसे ही ड्रॉ करोगे ना ये लेंथ, तो ये आपकी अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव होगी, एंड इसको अब रेडियस मान के एक आर्क ऐसे ड्रॉ करना है, ये मिल जाएगा। रुको एक क्वेश्चन करके आपको दिखाई दिया जाए।
जैसे कि क्या है, जैसे यही बोला ना, ये लेंथ अगर आपने कोई भी लेंथ ली ऐसे, तो ये लेंथ अगर आप लोग एक्स ले लिए तो ये अंडर रूट एक्स होगी, एंड इसको राउंडर की नीब को यहाँ रखनी है एंड पेंसिल को यहाँ रखना है, एंड इसको जब फर्दर आप ऐसे करोगे ना, इसको अगर आप ऐसे जनरेट करोगे तो एक सर्कल ही जनरेट करेगा बच्चे। तो ये लेंथ अगर अंडर रूट एक्स है तो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ भी अंडर रूट एक्स होगी। समझ में आ गया, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ लेनी है, ठीक है, ये अंडर रूट एक्स होगी, ये यहाँ से यहाँ तक की लेंथ अंडर रूट एक्स होगी। एंड इसी का सिंपल से एग्जांपल, जैसे आपको अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव को Number line पे रिप्रेजेंट करना है, तो इसको आपको कैसे ट्रीट करना है, इसको आपको जीरो की तरह ट्रीट करना है, समझ गए। जैसे, जैसे इसका एग्जांपल ले लेते हैं, आपको मान के चलो अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव को अगर आपको रिप्रेजेंट करना है Number line पे, तो अब आप इसको कैसे करोगे, सिंपल सी बात, पहले आप तो एक लाइन खींच लो, ये हो जाएगी आपकी थ्री पॉइंट फाइव लेंथ की, इतनी इतनी थ्री पॉइंट फाइव लेंथ है इसकी इतना, फिर इसी को ओवर वन यूनिट एक्सटेंड कर दो, यहाँ से यहाँ वन यूनिट, तो ये दोनों की लेंथ मिलकर कितनी हो जाएगी, ये दोनों की लेंथ मिलकर हो जाएगी आपकी फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। एंड इसका है, इसका जो पूरी लेंथ आ गई ना यहाँ से यहाँ तक, इसको ए बोल दो, इसको ओ बोल दो, इसको बी बोल दो, ठीक है। एंड यहाँ से यहाँ तक की लेंथ आ गई ना, इसका आपको क्या करना है, इसका आपको परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना है। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऐसे कर सकते हो ना, आता है ना आपको ऐसे ड्रॉ करना, तो ये मिड पॉइंट पे फाइनली आपको मिड पॉइंट मिल जाएगा इसका। एंड मिड पॉइंट पे यहाँ पे आपको राउंडर की निप को रखनी है, ठीक है, जो उसका नुकीला निप होता है, एंड यहाँ पे आपको पेंसिल रखनी है। फिर यहाँ से ऐसे सेमी सर्कल, मेरे स्टेप को सुनते जाओ, यहाँ से सेमी सर्कल आपको ड्रॉ करनी है, ठीक है। एंड सेमी सर्कल जब आप ड्रॉ कर लोगे ना, ये मिल गया यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद क्या है ना, ये जो है यहाँ पे, यहाँ पे फिर से आपको एक नाइन्टी डिग्री कंस्ट्रक्ट करनी है, यहाँ पे इस पॉइंट पे, इस पॉइंट के जो three point three point five length है ना, यहाँ पे जो एंड है इसको, यहाँ पे आपको परपेंड मतलब नाइन्टी डिग्री यहाँ से ड्रॉ करोगे तो यहाँ जाके ये हाइट कहीं पे मिलेगा, एंड यही जो होगी ना, ये जो हाइट होगी, ये हो गया ऐसे यहाँ तक कि आपकी थ्री पॉइंट फाइव लेंथ थी, यहाँ से वन यूनिट एक्सटेंड किया, फिर यहाँ से इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेके यहाँ से ड्रॉ किया, तो ये हो थ्री पॉइंट फाइव पे जब आप ऐसे ड्रॉ करोगे ना एक लेंथ नाइन्टी डिग्री की, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पे फिर इसको आपको रेडियस माननी है, फिर इसको आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे राउंडर की नींव रखनी है, यहाँ पे पेंसिल रखना, करके देखो यार, अब मैं इसमें करके थोड़ी ना बता सकता हूँ आपको। तो इसको फिर आप ऐसे फर्दर जब सर्कल मान के इसको ऐसे खींचोगे ना, तो ये जो लेंथ आ जाएगी ना, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ आपकी अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव आएगी, ये अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव होती है। आप करके देखो, सिंपल सा कैलकुलेशन है, कोई नहीं है, कुछ नहीं है, बस आपको क्या करना है, अगर आपको प्रूव करना है ना, अगर आपको इसको प्रूव करनी है तो पहले तो आपको इसको पूरा लेंथ एक्स लेना है इन जनरल, इसको एक्स यूनिट एक्सटेंड करना है, एंड दोनों को जब मिला दोगे तो ये x plus one by two हो जाएगा। X plus one by two मतलब ये यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, एंड आपको अब क्या करना है, आपको ये, ये लेंथ अगर ये रेडियस है तो ये भी रेडियस होगी, तो ये अगर इसकी length x plus one by two है तो इसकी वैल्यू भी x plus one by two ही होगी। एंड सिंपल सी बात, अगर ये x plus one by two है तो आप इसकी वैल्यू तो निकाल ही सकते हो ना, इसकी वैल्यू कैसे निकालनी है, पूरी जब एक्स है, पूरी एक्स है और ये इतनी value x plus one by two है तो x minus x plus one by two करोगे तो ठीक है, ये लेंथ निकल जाएगी आपकी किसकी, ओ बी की लेंथ निकल जाएगी। फिर यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम ही लगाना है, थोड़ा सा कैलकुलेशन के बाद आपको ये पता चलेगा।
कि जो ये बी डी है ना, B D square is equal to x आ रहा है। तो सिंपल सी बात, बी डी की वैल्यू क्या आ जाएगी आपकी अंडर रूट एक्स आ जाएगी। मतलब कि अगर आप कोई भी लेंथ ड्रॉ करते हो, कोई भी लेंथ ड्रॉ करते हो, जैसे अंडर रूट, चाहे वो अंडर रूट फोर पॉइंट फाइव ही क्यों ना हो, तो आप तो पहले फोर पॉइंट फाइव यूनिट ड्रॉ कर लिए ऐसे, ये फोर पॉइंट फाइव लेंथ है, ठीक है। इसके बाद इसको यहाँ तक फोर पॉइंट फाइव है ना, यहाँ से यहाँ तक फोर पॉइंट फाइव है, एंड इसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से वन यूनिट और एक्सटेंड कर देना है, यहाँ से वन यूनिट एक्सटेंड करोगे एंड इसके बाद फिर से इसको क्या लेना है, इसका एक परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ कर लेना है। तो यहाँ पे सीधे इस बात मीट पॉइंट आ जाएगा। मीट पॉइंट यहाँ पे राउंडर की निप को रखनी है, फिर यहाँ पे पेंसिल रखना है, फिर एक सेमी सर्कल जनरेट कर देना है। सेमी सर्कल आप जब जनरेट कर दोगे तो फिर है ना यहाँ पे जो पॉइंट है, जो लास्ट एंडिंग पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ से यहाँ तक ये पूरी लेंथ फोर पॉइंट फाइव है ना, तो ये जो एंडिंग पॉइंट है इसको आपको अब जीरो जैसे ट्रीट करना है। अब इसको जीरो जैसे ट्रीट करना है, ऐसा मान के चलना है कि यहाँ से शुरू हो रही है Number line एंड यहाँ पे एक नाइन्टी डिग्री बनानी है, एंड ये जहाँ पे जाके सर्कल के मतलब जो आपका सेमी सर्कल के जहाँ पे इंटरसेक्ट करेगी ना जिस पॉइंट पे, उस यहाँ पे राउंडर की फिर से यहाँ पे देखो, यहाँ पे फिर से राउंडर की नीब रखनी है एंड यहाँ पे आपको पेंसिल रखना है एंड इसको फर्दर ऐसे एक्सटेंड करना है और ये सर्कल जैसे बनेगा ना, लेकिन आपको पूरा सर्कल नहीं बनाना है यार, आपको पूरा सर्कल नहीं बनाना है, आपको यहाँ तक एक्सटेंड करना है। सिंपल सी बात, इसको जीरो जैसे ट्रीट करना है। तो ये लेंथ जो होगी ना, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ होगी, वो जो भी आप लिए हो, जैसे अंडर रूट फोर पॉइंट फाइव लिए थे, ठीक है, जहाँ पे लाइन को कट करेगी वो अंडर रूट फोर पॉइंट फाइव होगी। करके देखो, आपको अगर समझ नहीं आता है, कैसे समझ नहीं आएगा यार, इतना एक्सप्लेन कर दिया, आप एक बार करके तो देखो, आप मेरे वीडियो लेक्चर को देखो एंड उसके बाद करके देखो, डेफिनेटली आपको समझ पड़ेगा। ये देखो जैसे कि ये है, ये थ्री पॉइंट फाइव लेंथ एक ही है, फिर वन यूनिट एक्सटेंड कर दिए, फिर इसके बाद यहाँ पर से परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किए तो मिड पॉइंट आ गया, फिर मिड पॉइंट से लेके यहाँ पे एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर दिया, ऐसे सेमी सर्कल ड्रॉ कर दिया, फिर जो एंडिंग पॉइंट थे ना यहाँ पे एंडिंग पॉइंट पे यहाँ पे नाइन्टी डिग्री कंस्ट्रक्ट किए, फिर ये जो जहाँ पे डी पॉइंट पे कट कर रही है, फिर यहाँ पे राउंडर की निप को रख दिए ना, राउंडर की निप कर रख दिए, फिर यहाँ पे आपको पेंसिल रखना है, फिर पेंसिल से ऐसे जनरेट कर देना है एक आर्क, तो यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ होगी ना ये आपके अंडर रूट थ्री पॉइंट फाइव होगी। क्यों? क्योंकि ये जो लेंथ है ये तो सर्कल ही जनरेट कर रहे हैं, तो ये लेंथ अगर रेडियस है तो ये लेंथ भी आपकी रेडियस ही होगी। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। तो ये जो था ना ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन वगैरह वगैरह दुनियादारी से रिलेटेड सारा आपका कंसेप्ट कंप्लीट हो गया, ठीक है। यही है, मतलब समझ गया ना आपको। मैंने एक बार और रिपीट किया, जैसे under root two rational number irrational number को कैसे हम Number line पे प्लॉट करते हैं। अगर आप ऐसे ही वीडियो लेक्चर चाहते हो, ठीक है, वीडियो लेक्चर तो दूंगा ही मैं आपको, लेकिन अगर आप पीडीएफ फॉर्म में इसके नोट्स चाहते हो ना तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने से क्या है, आपको सब पूरे जो है ना रेगुलर मैनर में, जैसे ये मैंने लेक्चर शेयर किया, उसके बाद मैंने उसकी उसी के उसी के पीडीएफ नोट्स शेयर की, फिर यहाँ पे लेक्चर शेयर किया, वहाँ उसी के पीडीएफ नोट्स की शेयर किए। देखो सर थर्टी सेवन मेंबर हो चुके हैं जो कि ला-, लाभ इसका उठा रहे हैं एंड ऐसा कुछ दिखता है। ये है मयंक, Mayank Sir Classes, ये है मेरा टेलीग्राम का लिंक, टीम ई Mayank sir one eight two three, ठीक है। जाओ यार, आपका ही फ़ायदा है, ठीक है। लॉकडाउन में आपको अच्छी स्टडी मिल रही है तो आपको और क्या चाहिए बताओ, फ्री स्टडी वो भी। अगर आप किसी दूसरे टीचर से पढ़ोगे तो आपको इसको चार्ज करेंगे, वो आपसे पैसे लेंगे, मैं कोई पैसा नहीं ले रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आप समझो, अगर आपको फ्री एजुकेशन मिल रहा है और क्वालिटी है बच्चे मेरे एजुकेशन में, ऐसा नहीं कि मैं ऐसी रैंडम घिस पिट के आपको ख़त्म कर रहा हूँ, मेरे एजुकेशन में क्वालिटी है। देखना आपको एग्जाम लिखोगे ना तब आपको पता चलेगा कि क्या पढ़ के आए थे हम।
एंड यही बोलूँगा, थैंक्स फॉर वॉचिंग, ठीक है। अगर आपको डेफिनेटली अगर मेरा वीडियो लेक्चर पसंद आता है तो इसको लाइक करो। लाइक क्यों करो? क्योंकि मुझे पता चलेगा ना कि आप मेरे मुझे पसंद कर रहे हो, ठीक है, मेरे लेक्चर को पसंद कर रहे हो। लाइक करोगे तो तो मेरे मोटिवेशन का मेन कारण है कि आप मेरे वीडियो लेक्चर पसंद कर रहे हो, तो फिर मैं डेफिनेटली ऐसे ही वीडियो और अच्छे क्वालिटी, अच्छे ही मतलब जल्दी जल्दी और अच्छे वे में आपको प्रोवाइड कराऊंगा। एंड सब्सक्राइब करने से आप ही का फ़ायदा है। सब्सक्राइब करने से कैसे फ़ायदा है कि आपको इधर उधर लिंक पे क्लिक करना नहीं पड़ेगा। एंड जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूंगा ना तो आपको यूट्यूब क्या कर देगा, नोटिफिकेशन भेज देगा कि Mayank Sir Classes की नई वीडियो आ गई, चलो चलो देखो, ठीक है। और यही है, लॉकडाउन में क्या करो, घर से बाहर मत निकलो, क्योंकि अभी कुछ कहा नहीं जा सकता कि ये जो कोरोना की केसेस जैसे जैसे बढ़ रही हैं ना, तो आप तो क्या करो, आप अपने सतर्क रहो, ठीक है, सावधान रहो एंड अपने फैमिली मेम्बर को सबसे केयर करो। बच्चे जो बुजुर्ग हैं ना उनका स्पेशल केयर करो, ठीक है, उन्हें ज़्यादा केयर की ज़रूरत है। जो बूढ़े हैं एंड जो बच्चे हैं उनकी तो स्पेशल केयर करो। आपका जो इम्यून सिस्टम है ना बच्चे, आपका इम्यून सिस्टम अच्छा खासा है अभी आप, क्योंकि अभी आप अच्छे मतलब नाइन्थ नाइन्थ टेंथ में हो तो आपकी एज जो है ना वो मिडिल एज की है, मतलब मिडिल एज मतलब कि मेरा आप बच्चे ही हो और बच्चों का जो इम्यून सिस्टम होता है ना बहुत अच्छा होता है। आपको क्या करना है, आप अपने जो घर में अगर कोई बूढ़े बुजुर्ग हैं तो उनकी क्या करो, आप उनकी स्पेशल देखभाल करो। एंड जो छोटे बच्चे हैं, एकदम छोटे बच्चे, उनकी हलबाल देखभाल करो। एंड मम्मी पापा को खुश रहो। एंड वही क्या कहना है, पढ़ाई करते रहो। All the very best.